ये तस्वीर है आज से ठीक Ek Saal पहले, यानी 26 मई 2014 की, जब नरेंद्र मोदी ने केंद्र की सत्ता संभाली थी। देश की उम्मीदें परवान पर थीं और सबको यही आशा थी कि सरकार उनके लिए विकास की असीम संभावनाओं के द्वार खोलेगी।
मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी ईश्वर की शपथ लेता हूं कि
अब जब सरकार का Ek Saal पूरा हो रहा है तो उसकी उपलब्धियां जनता के सामने आनी ही चाहिए। इसलिए सरकार अपने Ek Saal पूरे होने पर तमाम कार्यक्रम, अभियान, प्रेस कॉन्फ्रेंस, प्रदर्शनी और रैलियों के जरिए लोगों तक अपनी बात पहुंचा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को मथुरा के नगला चंद्रभान में रैली करके जन कल्याण पर्व की शुरुआत की। सरकार के Ek Saal पूरा होने के मौके पर मंगलवार को प्रधानमंत्री राजधानी स्थित बीजेपी मुख्यालय पहुंचे। प्रधानमंत्री ने पार्टी के तमाम पदाधिकारियों, कार्यकर्ताओं और कर्मचारियों से मुलाकात की। पीएम ने सबके योगदान को पार्टी और सरकार के लिए अहम बताया।
जब मैं यहां रहता था तब जो थे वो कौन-कौन है जरा? अच्छा, काफी काफी लोग हैं पुराने वाले हैं। बैठिए। काशीराम सबसे पुराने हैं। <laughs>
सरकार का Ek Saal पूरा होने के मौके पर प्रधानमंत्री ने साउथ ब्लॉक स्थित प्रधानमंत्री कार्यालय में सभी अधिकारियों से बातचीत की। प्रधानमंत्री ने सभी अधिकारियों की उनके कड़े परिश्रम और समर्पण के लिए टीम पीएमओ के रूप में काम करने के लिए प्रशंसा की। प्रधानमंत्री को पिछले Ek Saal में पीएमओ में उठाए गए विभिन्न सुधारों और बदलाव के बारे में बतलाया गया। Ek Saal पूरा होने पर अधिकारियों ने प्रधानमंत्री को सम्मानित भी किया। सरकार के तमाम मंत्री भी सरकार के स्तर पर अपनी उपलब्धियां बताने के लिए देश के तमाम शहरों में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। सरकार के Ek Saal का रिपोर्ट कार्ड पेश करने के लिए शुक्रवार को सबसे पहले मीडिया के सामने आए सरकार के सबसे दमदार मंत्रियों में शामिल अरुण जेटली। वित्त और सूचना प्रसारण जैसे सबसे अहम मंत्रालयों की कमान संभाल रहे जेटली ने न केवल नरेंद्र Modi Sarkar की पिछले Ek Saal की अहम उपलब्धियों का खाका पेश किया, बल्कि अगले Ek Saal के काम का एजेंडा भी मीडिया से साझा किया। इसके अगले ही दिन अरुण जेटली ने पार्टी मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सरकार के कामकाज के बारे में पार्टी और जनता को बताया। सरकार के तमाम कार्यक्रमों को जनता के बीच पहुंचाने के लिए विज्ञापन एवं दृश्य प्रचार निदेशालय यानी डीएवीपी की ओर से प्रदर्शनियों की शुरुआत की गई है। राजधानी दिल्ली में सोमवार को वित्त और सूचना प्रसारण मंत्री अरुण जेटली ने प्रदर्शनी का उद्घाटन किया। साल एक, शुरुआत अनेक नाम से शुरू की गई इस प्रदर्शनी को सभी राज्यों की राजधानियों में प्रदर्शित किया जाएगा।
सरकार के तमाम मंत्री दिल्ली के साथ ही राज्यों में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी बात रखेंगे। 28 तारीख को केंद्र के तीन मंत्री टॉकाथॉन कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। इसमें पीयूष गोयल, निर्मला सीतारमन और स्मृति ईरानी शामिल हैं। उनतीस तारीख को ऊर्जा मंत्री पीयूष गोयल, 31 को विदेश मंत्री सुषमा स्वराज, 2 जून को कृषि मंत्री राधा मोहन सिंह और 7 जून को संचार और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद राजधानी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। राज्यों की बात करें तो 3 जून को नितिन गडकरी जयपुर नागपुर, 4 जून को वेंकैया नायडू हैदराबाद, 6 जून को सुरेश प्रभु कोलकाता, 6 जून को ही राजीव प्रताप रूडी पटना में प्रेस से बात करेंगे। 7 जून को धर्मेंद्र प्रधान भुवनेश्वर, 8 जून को चौधरी बीरेंद्र सिंह चंडीगढ़, 9 जून को प्रकाश जावड़ेकर मुंबई, 9 जून को ही मुख्तार अब्बास नकवी लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। 10 जून को रामविलास पासवान पटना और अनंत कुमार बेंगलुरु में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने भी कमान संभाल ली है और उन्होंने मंगलवार को दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और करनाल में एक रैली करके जनता तक सरकार की उपलब्धियां पहुंचाईं। 25 से 31 मई के बीच पार्टी जन कल्याण पर्व मना रही है, जिसमें सभी केंद्रीय मंत्री, पार्टी सांसद, मुख्यमंत्री एवं विधायक, साथ ही पार्टी के केंद्रीय एवं राज्य कार्यालय के पदाधिकारी सरकार की उपलब्धियां गिनाने के लिए देश भर का दौरा कर रहे हैं। पार्टी महाजन संपर्क अभियान भी चला रही है। सरकार की उपलब्धियों के रिपोर्ट कार्ड के तौर पर एक बुकलेट भी जारी की गई है। सरकार के एक साल के पूरा होने के मौके पर किसानों के लिए विशेष चैनल DD किसान भी शुरू किया गया है, जो दुनिया में किसानों के लिए पहला चैनल है। Ek Saal पहले अर्थव्यवस्था को सुस्ती से बाहर निकालने, भ्रष्टाचार को खत्म करने और विदेशों में छुपे काले धन को वापस लाने के वादे के साथ नरेंद्र मोदी की सरकार सत्ता में आई थी। Ek Saal के दौरान सरकार ने जन कल्याण के तमाम कदम उठाए हैं और लोगों की तरक्की के लिए तेजी से फैसले किए हैं। लोग सरकार के शुरुआती कामकाज से खुश हैं और लोगों का मानना है कि अपेक्षित परिणाम और बदलाव के लिए पर्याप्त समय देने की दरकार है। News night desk, DD News.